शीना एक बहुत ही चुलबुली लड़की थी उसे हर वक्त शरारत सूचती रहती थी और उसकी शरारतों से सब दुखी थे एक दिन उसने देखा कि उसके घर के साथ वाले घर में हंगामा हो रहा है अरे ये क्या हंगामा हो रहा है? इतना जोर-जोर से सब क्यों चिला रहे है? जाकर देखती हूँ शीना बगल वाले घर में जाती है अरे काकी, इतना क्यों चिला रही है? देखो शीना घर में कितना बड़ा चूहा आ गया है ओ हो काकी, भला ये भी दरने वाली बात है क्या? चूहे से कौन डरता है? मुझे तो बहुत डर लगता है इनसे और मुझे क्या बहुत लोगों को इन चूहों से बहुत डर लगता है? ए भगवान, हट, हट, भागयां से अरे रुको काकी, रुको, इसे मैं पकड़ती हूँ ए चूहे, रुक, मेरी काकी को परिशान करता है मैं बताती हूँ तुझे, रुक, अरे, अरे, भागता का है? थोड़ी देर दोड़ भाग करने के बाद शीना पूँच से चूहे को पकड़ लेती है ये लो काकी, पकड़ लिया चूहा ये देखो, कैसे लटका हुआ है लो, आप भी पकड़ कर देखो अैसा बोलकर शीना चूहे को काकी के आगे कर देती है अरे, नहीं, नहीं, ले जाए से ले जांएँ, हाँ से, मुझे मत दिखा कितना डरती हो काक्याप फिर शीना चूहे को बाहर ले आती है लगती है तभी उसकी मा आ जाती है सी मज़ंख देती है अरे अरे ये चूहा मेरे उपर क्यों फेक दिया ये भगवान क्या करू फेक कर deber की шीना की शीना को मारने भागती है अच्छा मा अब नहींं करूंगी पक्ता आ ऐसे ही कुछ दिनों में शीना की शादी तै हो जाती है, और शीना की माँ शीना को समझाती है, देखो शीना बेटी, अब तुम्हारी शादी होने वाली है, अपने ससुराल में अच्छे से रहना, वहाँ ये बच्चों वाली हरकते मत करना, कुछ नहीं करूँगी लेकिन बस जो मुझे परिशान करेगा उसे चुहे से जरूर डराऊंगी, क्या सोचने लग गई बेटा, जो बोल रही हूँ उसे ध्यान से सुन, हाँ हाँ, मैंने सुन लिया मा, कुछ ही दिनों में शीना की शादी हो जाती है, और शीना की सास शीना से कहती है, ए बहुरानी, अब इस घर में आ गई हो, तो इस घर के नियम कानून भी जान लो, जी मा जी, बता दीजिए, मेरे घर में सुभा चार बजे उठना होगा, और किचन में नहा कर ही पैर रखना, और साथ बजे से पहले पूजा खतम हो जानी चाहिए, जिस दिन अगले दिन शीना बहुत जल्दी उठ जाती है, और सारा काम खत्म कर देती है, सारा काम भी खत्म कर लिया, आट भी बज गए, लिकनी सासु मा अभी तक नहीं उठी, कल तो मुझे इतना भाशन दे रही थी, और खुद अभी तक सो रही है, तभी उसे एक चूहा नजर आत है, अभी मा जी को मज़ा चखाती हूँ, शीना चूहा पकड़ कर अपनी सास के ऊपर फेंग देती है, अरे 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 ये चूहा कहां से आ गया, अरे भगाओ इसे बाप ने, अरे बहुत मोटा है, अरे ये मुझे काट लेगा, अरे कोई है क्या, अरे बचाओ, अब आया न मज़ा, आई मुझे पर हुकम चलाने वाले, तभी शीना का पती अर्विंद भाग कराता है, अरे शीना, ये मा क्यों चला रही है, हाँ, मैं भी वही देखने जा रही थी, पता नहीं माजी को क्या हो गया, दोनों भाग कर जाते हैं, क्या हुआ माजी, आप चिला क्यों रह महीं पीछे खड़ी शीना धीरे धीरे हस रही थी और तभी अर्विन उस चुहे को भगा देता है। फिर सब अपने अपने कामों में लग जाते हैं, तभी शीना की सास आती है। बहु, आज खाने पर कुछ महमान आएंगे, तो खाने में कुछ अच्छा सा बना लेना। ठीक है माजी, शीना जल्दी जल्दी सारा खाना बना देती है और शाम को महमान भी घर आ जाते हैं। आओ आओ भाईया आओ, भाबी जी नमस्ते, आज इतने दिनों के बाद आपका आना हो ही गया। हाँ बहना हम सोची रहे ते तुम्हारी बहु को भी देख लेंगे, शादी में तो आना ही नहीं हो पाया, और थोड़े दिन तुम्हारे पास भी रुक लेंगे। हाँ भाईया, सही किया तुमने, चलो आओ, मेरी बहु ने खाने के लिए अच्छे अच्छे पकवान बना रखे हैं। हाँ दीदी, बहुत भूख लगी है अब। उंगली चाटते रह जाते हैं सब लोग। हाँ जी उठो, अरे देखो तो जड़ा लाइट अन करो, पता नहीं कमरे से अजीब सी आवाज है आ रही है। कमरे की लाइट जैसे ही अन होती है, मामी डर जाती है। क्या है, इतने सारे चुहे, इतने सारे चुहे कहां से आई जी, अपनी बहन को बलाओ जल्दी से। तभी कुछ चुहे अर्विन की मामी पर चड़ जाते हैं। सामी चुहे के डर से अपने घर चले जाते हैं। सही है चले गए। अब अपनी बहु के हाथ का खाना खाएंगे। ऐसे ही आए दिन शीना चुहों से सब को डराती थी। एक दिन शीना की माँ शीना से मिलने आती है। क्या हुआ बहन जी, किस सोच में बैठी हो। क्या बताओ बहन जी, पता नहीं घर में चुहे कहां से आ जाते हैं। उनकी वज़ा से कोई भी घर में नहीं आताब। शीना की माँ को सब कुछ समझा जाता है। और शीना की माँ कहीं से एक सांप लेकर आती है। और लाकर शीना के कमरे में छोड़ देती है। और बाहर से दर्वाजा बंद कर देती है। साप, बचाओ, बचाओ, कोई है, मुझे बचाओ, ये साप मुझे खा जाएगा, प्लीज मुझे बचाओ, कोई है अरे, ये शीना क्यों चिला रही है, रुख जाओ बहन जी, अभी उसे डर का पता चलने दो थोड़ी देर के बाद, शीना की मा दर्वाजा खोल कर, शीना को बाहर निकालती है क्या हुआ शीना, अब पता चला, डर क्या होता है, ऐसे ही जब तुम सब को चूहों से डराती हो, तो दूसरों की हालत भी तुम्हारी ही तरह खराब हो जाती है हाँ मा, मैं अच्छे से समझ गई, आज के बाद मैं कभी भी किसी को चूहों से नहीं डराऊंगी, लेकिन प्लीज, आप मेरी सास को मत बताना, वरना वो मुझे बहुत डाटींगी बेटी, मैं तेरी मा हूँ, और मैं हमेशा तेरी खुशी ही चाहूंगी चलो, तुम सोजाओ, जिसका बच्चा होगा, वो चुप करा लेगा वो दोनों फिर से लेट जाते हैं, लेकिन बच्चे की आवाज बंद नहीं होती सुरेखा, आपने बाहर चल कर देखना चाहिए, ये बच्चा चुप ही नहीं हो रहा है फिर दोनों उतकर बाहर की तरफ जाते हैं, तो वो देखते हैं कि आवाज वहां से आ रही है जहां उन्होंने कच्चे बर्तन रखे थे, दोनों वहां पर पहुँच जाते हैं और देखते हैं कि एक घड़े में से ही आवाज आ रही है दोनों घड़े के पास जाकर देखते हैं उसमें एक सुन्दर सी बच्ची रो रही थी सुरेखा ये देख कर खुश हो जाती है और बोलती है देखो जी, हमारे मित्टी के घड़े में हमको बच्ची दे दी है पागल हो क्या भला ऐसा भी होता है क्या कि मित्टी के बर्तन में से बच्चा आ जाए लगता है कोई अपनी बच्ची को यहाँ पर रखकर भूल गया है मैं इधर उधर उसके माता पिता को देखकर आता हूँ मोहन इधर उधर देखने जाता है लेकिन उसे कोई नहीं मिलता सुरेखा तुम सही कह रही हो भगवान ने ये बच्ची हमें दी है अभी तो इसे कोई देखने वाला भी नहीं है अगली सुभा सास को ये पता चलता है तो वो बोलती है एक तो इसको कोई संतान नहीं हुई और फिर ये बच्ची पता नहीं कहां से आ गई किसका खून है ये मुझे लड़का चाहिए था जो हमारे वन्ष को आगे बढ़ाए और ये पता नहीं किसकी बच्ची है हम इसे क्यों पाले भला जाओ इसे फेंक करा जाओ कही मा तुम पागल हो गई हो क्या बच्चे भगवान का रूप होते हैं मैं इसे कहीं फेंकने नहीं जा रहा बलकि इसे अपने बच्चे की तरह पालूँगा तुझे जैसा सही लगे तुकर मेरी तो तु सुनता ही नहीं है एक दिन मोहन बच्चे को गोध में लेकर मिट्टी के बरतन बेचने जाता है और उस दिन उसके बरतन दुगने रेट पर बिखते हैं तो वो आकर अपनी बीवी से कहता है सुरेखा देखो हमारी इस लक्षमी ने आज सच में साबित कर दिया है कि ये भगवान का ही हमारे लिए आशिरवाद है इसके शुब कदमों से मेरा आज का काम बहुत अच्छा हुआ और मुनाफा भी दुगना हुआ है अजी मैं तो पहले ही दिन आपको बोलती थी कि मिट्टी के बरतन से निकली ये बच्ची हमारे लिए देवी का रूप बनकर आई है इसके आने से मेरी सूनी गोद भी भर गई है तुम सही कहती हो इसकी वज़ा से हमें माता पिता होने का सुख मिल गया है फिर मोहन जब भी अपने बरतन बेचने जाता बच्चे को साथ लेकर जाता जिससे उसे बहुत मुनाफ़ा होता और देखते ही देखते उसके मिट्टी के बरतनों का कारुबार बहुत अच्छा चल गया मिट्टी के बरतन से निकली वो बच्ची उसके लिए बहुत ही लखी थी मोहन को या किसी को कभी ये पता नहीं चला कि आखिर मिट्टी के बर्तन में से बच्ची कैसे आई पर वो लोग उसे देवी का रूप मानते थे फिर मोहन धीरे धीरे अमीर आग्मी बन गया था और जब लड़की बड़ी हो गई तो मोहन ने उसकी शादी बहुत ही धूमधाम से की लड़की भी मोहन को बहुत प्यार करती थी साथ ही मोहन की मा भी धीरे धीरे अपनी पोती से प्यार करने लग जाती है